आज हम बना रहे हैं Idli, Dosa और meduvada के साथ सर्व किए जाने वाला बहुत ही टेस्टी एकदम restaurantstylesambar की recipe. आप इस sambar को ना सिर्फ Idli Dosa के साथ ही नहीं, गर्मा गर्म चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। बहुत ही आसान सी recipe है, कुछ टिप्स है जो बीच-बीच में मैं शेयर करती जाऊंगी। तो चलिए इस आसान सी recipe को बनाना शुरू करते हैं।
इस टेस्टी sambar को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है आधा कप तुअर की दाल, जिसे मैंने साफ़ करके करीबन आधा घंटा पहले भिगो दिया था और बाद में थोड़ी सी हल्दी और पानी के साथ हमने इसे तीन से चार विसल तक पका लिया है। यहाँ पर पानी का कोई फिक्स मेजरमेंट नहीं है। अब सबसे मेन बात है, हमें इसे हैंड ब्लेंडर से पीसना नहीं है, हम इसे इस तरह से विस्क कर लेंगे। इसका ये जो कोर्स टेक्सचर है ना, उससे, अ, sambar का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इसे कभी भी हैंड ब्लेंडर से पूरा पीस ना ले। इसी तरह से हम इसे दरदरा रखेंगे। मैं आपको एक बार टेक्सचर दिखा देती हूँ। ये देखिए, पूरा पिसा हुआ नहीं है। ज़रूरत के हिसाब से आगे पानी और ऐड करेंगे। अभी मसाला बनाते हैं। मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन में लिया है दो टेबलस्पून जितना तेल। तेल जब हल्का सा गर्म हो जाए तो इसमें हम ऐड कर देंगे एक चौथाई चम्मच जितना मेथी दाना और एक चम्मच जितना राई दाना। इसे अच्छे से चटकने देंगे। साथ में ऐड करेंगे दो सूखी लाल मिर्च। मैं यहाँ पे इसे तोड़कर ऐड करूँगी।
सारी चीज़ें जब अच्छे से चटक जाए तो इसमें हम ऐड कर देंगे हींग। हींग से sambar में फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। साथ में मैं यहाँ पर ऐड करूँगी कुछ शैलोट्स यानी कि छोटे ऑनियंस। इसका ना फ्लेवर बहुत अच्छा होता है, लेकिन अगर आपके पास अवेलेबल ना हो तो ऑनियंस के लंबे पीस भी आप ऐड कर सकते हैं। थोड़े से कड़ी पत्ता ऐड कर देंगे। सभी चीज़ों को थोड़ी देर के लिए भून लेना है और जब तक ये ऑनियंस भून कर तैयार हो रहा है, आप मुझे कमेंट्स में बताइए आप कौन सी सिटी और कंट्री से इस वीडियो को देख रहे हैं, मुझे जानकर बेहद खुशी होगी। ऑनियंस को बहुत ज़्यादा हम भूनेंगे नहीं, नहीं तो उसका कड़वा टेस्ट sambar में आ जाएगा। ये देखिए हल्के से पिंक कलर के हो चुके हैं। बस उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे टमाटर, जिसे हमने रफली चॉप कर लिया है। अब टमाटर को हमें तब तक पकाना है जब तक टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। टमाटर से ना sambar का कलर भी अच्छा आएगा और उसमें थोड़ा सा खट्टापन भी आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस इस टाइम पर अब हम sambar में कुछ सब्जियाँ ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर आज ले रही हूँ एक बड़ा ऑनियन, जिसे मैंने इस तरह स्क्वायर टुकड़ों में कट कर लिया है। साथ में ही मैं यहाँ पर ले रही हूँ गाजर, उसे भी मैंने बड़े टुकड़ों में कट किया हुआ है। एक वाइट पम्पकिन यानी कि पेठा लिया है थोड़ा सा। साथ में ही है ड्रमस्टिक, लंबी कट कर ली है और एक बड़ा सा ब्रिंजल था मेरे पास जिसे मैंने इस तरह बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। अब इन सभी सब्जियों को हम तेल में कुछ देर के लिए सौटे करेंगे।
सब्जियां कौन सी और कितनी ऐड करनी है ये प्योरली ऑप्शनल है, आपके घर में जो अवेलेबल हो, आपको जो पसंद हो उसे ऐड करें। सब्जियों को इस तरह तेल में भूनने से उनका जो फ्लेवर है वो सांभर में बहुत ही अच्छा आएगा। कुछ लोग ना सब्जियों को दाल के साथ ही कुक कर लेते हैं, मुझे, मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा करने से ना सब्जियां बहुत ज़्यादा गल जाती है, ओवर कुक हो जाती है और उसका जो फ्लेवर है वो एकदम ही ब्लांट हो जाता है। इस तरह इसे तेल में भून के पकाने से उसका जो फ्लेवर है वो बहुत ही बढ़िया आएगा। एक बार ना इस तरह से भी आप सांभर बना के देखिएगा और फिर मुझे कमेंट्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। सब्जियों को करीबन एक से दो मिनट के लिए हमने भून लिया है। सब्ज़ी हल्की हल्की तैयार हो रही है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा नमक। दाल को कुक करते वक्त मैंने नमक नहीं डाला है तो आप उस हिसाब से नमक ऐड कीजिएगा। साथ में ही मैं यहाँ पर ऐड करूँगी थोड़ी सी हल्दी और मैं यहाँ पर ले रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे ना कलर भी अच्छा आएगा और ज़्यादा तीखापन भी नहीं होगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे सांभर मसाला। ये घर का बना हुआ बहुत ही टेस्टी और फ्लेवरफुल सांभर मसाला है। अगर आपको इसकी रेसिपी भी चाहिए तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आपके पास ये अवेलेबल ना हो तो मार्केट से लिया हुआ कोई भी ब्रांड का सांभर मसाला चल जाएगा। साथ में ही ऐड करेंगे थोड़े से फ्रेश धनिया। सभी चीज़ों को हम अच्छे से तेल में कुछ देर के लिए सौटे कर लेंगे ताकि मसालों का जो फ्लेवर है और कलर है वो अच्छे से सांभर में निखर कर आए। जैसे जैसे ये सब्जियां मसालों के साथ पक रही है, आप नोटिस कीजिए कितना टेम्पटिंग दिख रहा है। करीबन और एक से डेढ़ मिनट के लिए हम पकाएंगे ताकि जो मसाले हैं वो सब्जियों को अच्छे से कोट कर ले। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे इमली का पल्प। तो जिसे बनाने के लिए मैंने थोड़ी सी इमली को पाँच से छः चम्मच जितना पानी में कुछ देर के लिए भिगो दिया था, बाद में इसे मसल के छान लिया है। तो पल्प तैयार है और पल्प के साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे करीबन एक से सवा कप जितना पानी और बाद में इसे कवर करके हम लो टू मीडियम फ्लेम पर करीबन तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे, जिससे सब्जियां बहुत ही अच्छे से पककर तैयार हो जाएगी। दूसरी कौन सी रेसिपीज़ है जो आप चाहते हैं मैं पोस्ट करूं, वो भी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, मैं जल्द से जल्द उसे शेयर करने की कोशिश करूंगी। करीबन चार मिनट के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सब्जियाँ काफ़ी अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे हमारी बॉईल की हुई तुअर की दाल। साथ में ही थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे। वैसे सांभर की रेसिपी में पानी का आ, कुछ फिक्स मेजरमेंट नहीं है, आप प्रेफरेंस के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। अब साथ में ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जितना गुड़। ट्रेडिशनली भी और रेस्टोरेंट्स में भी सांभर को इसी तरह गुड़ डालकर ही बनाया जाता है। गुड़ की जगह पर आप चाहे तो शक्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे ऐड करने से सांभर में एक बहुत ही अच्छा सा बैलेंस फ्लेवर आ जाएगा।
Sambar को हम और चार से पाँच मिनट के लिए कुक करेंगे। इसमें अच्छे से बॉयल्स आने देंगे ताकि जो मसाला है वो दाल के साथ अच्छे से पक जाए। जैसे जैसे sambar पकता जाएगा उसका कलर भी गहरा हो जाएगा और वो थोड़ा सा गाढ़ा भी हो जाएगा। ये देखिए, sambar ठंडा होने के बाद थोड़ा सा और गाढ़ा होगा तो कंसिस्टेंसी हम उसी हिसाब से रखेंगे। बहुत पतला और बहुत गाढ़ा भी sambar मज़ा नहीं आएगा। तो ये sambar बिल्कुल तैयार है। आप इसे idli, dosa या meduvada या गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व कीजिए। एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने फीडबैक मेरे साथ कमेंट्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much, take care.